हाई फ्रेंड्स वल्कम बेक टू आर चैनल आज हम जियो भारत टू का जो मॉडल है उसका जो एलसीड वेज़ है आज हम उसे ट्राक करके दिखाएंगे कि वो जो एलसीडी का ट्राक से वो कहां पर जाता है एक कोई बार के यह ट्राक प्रब्लेम होने से मोबाइल आन नहीं ह होता है तो आज हमार पैसे एक जियो का मॉडल है भारत टू वो आन तो है लेकिन उसका जो एलसीडी लाइट है और एलसीडी ग्राफिक्स है कुछ भी नहीं आ रहा है तो इसलिए हम पहले मुबाइल को ओपन कर लेते हैं कि यह देखिए हम अभी चार्जिंग फिन प्लाग इन की तो चार्ज ले लिया लेकिन मुबाइल डिस्पेय पर कोई लाइट नहीं आ रहा है देश सकते हैं कि उसका जो कीप और लाइट है वो आन है तो हम अभी से खोलने जा रहे हैं यह जियो का एक निया मॉडल है जो कि हली में लांच हुआ है तो आप देख सकते हैं यहां पर 20 पिन का LCD लगा हुआ है लेकिन इसका जो ट्राक से वो 20 पिन का है तो ठीक है देखते हैं हम इसे आन कर रहे हैं अब देख सकते हैं इसका जो LCD उसे में कोई ग्राफिक्स या लाइट कुछ भी नहीं आ रहा है लेकिन इसका जो कीप और लाइट से वो आन है इसका मतलब सेट हमारा आन है लेकिन इसका जो ग्राफिक्स या LCD लाइट वो नहीं आ रहा है तो इसके लिए हमको पहले इसका जो बोड है मुदर बोड उसे निकलना पड़ेगा तो पहला हम इसका जो LCD उसे हम निकल देता है अब देख सकते हैं कि किस तरह से LCD निकल है ध्यान से निकलना नहीं तो आपका जो LCD है वो तोड़ सकता है देख सकते हैं यह 24 पिन का ट्रैक्स है लेकिन इसमें 22 को 20 पिन का LCD लगा हुआ है तो हम इसका जो मादर बोड है उससे उपन कर लेते हैं पिन करने के बाद उसका जो सील है उसे हम निकलते हैं पहले आपको एक पिस्टी वी होल्डर की जरूरत पड़ेगी तो यहां पर बोड को पिस्टी वी होल्डर की जरूरत पड़ेगी होल्डर पर लगा के आपको थोड़ा हीट देके उसे उसका जो सेफ्टी सील से उसे हम निकल लेंगे निकलने से पहले आप उसी में थोड़ा पैस्ट लगा लेना ताकि वो जो शोलिंग लगा हुआ है वो आसानी से मेल्ट हो सके आपको मेमोरी का जो स्लोट है उससे ठीक रखने के लिए आपको थोड़ा प्रोटेक्शन की जरूरत पड़ेगी तो इसलिए आप उसमें कोई भी कवर लगा लेना ताकि वो हीट होके मेल्ड ना हो देख सकते हैं कि हमने सारे की सारे सेटी कवर हटा ले हैं तो मैं इसका डाइग्राम के माध्यम से आपको दिखाऊंगा कि कांसा ट्राक कहीं पर जा रहा है तो आप उससे ध्यान से देखिए अगर आपका कोई भी ट्राक मीश हो तो उससे आप जंपर के माध्यम से ठीक कर सकते हो अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो प्लीज लाइक इन सब्सक्राइब कर दिजए यह देखिए हम इसका जो सारे सेटी कवर है उसे हम हटा लिए हैं तो यहाँ पर जो रेड डट दिख रहा है वो लाइट का है और यह जो सेकेंड वाला है वो भी लाइट का है कि जो सेकेंड वाला है वह यहाँ पर तीन जगा पर होके आ रहा है तो आप इससे भी चेक कर लें कि यह प्रब्लम होने पर मुबाइल का जो लाइट है वो नहीं आता है तो आप इसमें देगे सारी स्टेप को फ़लो किजिए आपका डिस्प्ले का जो प्रब्लम है वो हंड्रेट परसंट ठीक हो जाएगा हम इसका जो सारे ट्राक्स है उससे तो हम फाइंड आउट नहीं कर सकते हैं तो इसलिए जो ट्राक्स इंपोर्टांट है उसे हम फाइंड आउट कर लिए हैं तो आप चाहे तो आप इसे में कोई भी ट्राक्स मीश हो तो आप इसे आसानी से ढून सकते हैं अब तब के लिए बाई